क्या तुम्हें भी रोस्ट करना पसंद है? क्या तुम्हें भी ये रोस्ट वाले चैनल्स पसंद है? क्या तुम भी एक खुद का रोस्ट का चैनल खोलना चाहते हो जिसमें तुम लोगों की और roasting करना चाहते हो, यानी कि हिंदी में बदनामी करना चाहते हो? तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे लिए है। और ये वीडियो जो है वो मैंने लिखा है, थोड़ी बहुत मदद ली थी मैंने चैट जीपीटी की, क्योंकि चैट जीपीटी यार आजकल हर कोई यूज़ कर रहा है, तो मैं सोचा कि थोड़ा सा इसे यूज़ करके दिखता हूँ। लेकिन ये जो शब्द है, ये शब्द हमारे हैं, बस एक आउटलाइन सी दी थी उसने मुझे। अगर तुम रोस्ट का कंटेंट देखते ही हो तो तुम्हें पता ही होगा कि यार ये बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक टाइप ऑफ कंटेंट है। मतलब यार कोई अगर अच्छी चीज़ कर रहा है तो उसको खाली फुकट बदनाम क्यों करना है? अच्छा ठीक है, अगर मान भी लिया कि वो यार कुछ इतना अच्छा नहीं कर रहा है या क्रिंज कंटेंट क्रिएट कर रहा है वो, बट उसको रोस्ट करके क्या मतलब है? अगर तुम रोस्ट करते हो और अगर कोई तुम्हारा ही रोस्ट कर दे तो तुम्हें कैसा लगेगा? फिर तुम और रोस्ट करोगे, फिर वो और रोस्ट करेगा, फिर रोस्ट रोस्ट रोस्ट, और फिर तुम्हें पता है ना कि एक टोस्ट को एक हद तक ही रोस्ट किया जा सकता है, उसके बाद वो काला हो जाता है, उसके बाद वो टोस्ट खा नहीं सकते। तो यार ये रोस्ट करने की वजह से मेरे हिसाब से ऐसी ही कुछ चीज़ें हमारी ज़िंदगी में भी होने लग जाती है। और मुझे लगता है कि यार ये जो ट्रेंड चला हुआ है रोस्ट करने का, वो बहुत ही ज़्यादा टॉक्सिक सा ट्रेंड है यार। मुझे ये ट्रेंड ज़्यादा पसंद नहीं है। ऑनेस्टली बताता हूँ, मुझे CarryMinati का रोस्ट पसंद है क्योंकि यार वो मतलब बहुत पहले से ही मुझे वो पसंद है। फिर बीच में ऐसे दो तीन अलग अलग रोस्टर्स आए जो मुझे एक्चुअली टोस्टर ही लगते हैं, जिसके अंदर बस ब्रेड डालो और कुछ तो थोड़ा सा होके बाहर कड़क कड़क निकलेगा, बट कुछ मज़ा नहीं आता है उनको देखने में। ऐसा लगता है कि यार वो रोस्ट नहीं कर रहे हैं, मतलब बस मतलब बस करते जा रहे हैं, मतलब यार इतने मासूम से चेहरे लेके रोस्ट कर रहे हैं बेचारे। अभी रिसेंटली ही adipurush का बहुत ज़्यादा रोस्ट किया गया था, मैंने उस मूवी को पर्सनली देखा है डायलॉग चेंज होने के बाद। लेकिन देखो, मैं किसी की भावनाओं को ऐसा टच नहीं करना चाहता हूँ, ना ही कुछ बुरा भला बोलना चाहता हूँ किसी के बारे में, लेकिन वो मूवी का मतलब बचपन में देखी हुई रामायण बहुत अलग थी, ये रामायण बहुत अलग थी, इसको मैं एक्सेप्ट करता हूँ। एक्चुअल की रामायण की जो स्टोरी है वो बहुत अलग हो सकती है और ये बहुत स्टोरी अलग हो सकती है, ठीक है। मैंने रामायण नहीं पढ़ी है, बट मैं बचपन में रामायण देखी थी और वो मुझे बहुत अच्छी लगी थी। जी जो adipurush है जो सबको ही पसंद नहीं आ रही है, ऑनेस्टली मतलब ऑनेस्टली मुझे ये फिल्म ठीक लगी, मतलब ठीक मतलब यार इसका म्यूजिक बहुत अच्छा है, इसके वी एफ एक्स 600 करोड़ के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। तुम्हें पता है क्या ये एवेंजर्स और ये सब जो मूवीज़ आती है उनका बजट कितना होता है भाई? इनका बजट हज़ारों करोड़ों में होता है भाई, और इस 600 करोड़ के हिसाब से ये विजुअल्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। हो सकता है इसमें प्रभास ने 150 करोड़ ले लिए है, मतलब कास्ट पीस्ट और ये सब म्यूजिक व्यूजिक डालते डालते 200 करोड़ तो शायद उधर ही चले गए रहेंगे, तो बचे हुए 400 करोड़ में उनको एडवर्टाइजिंग भी करनी है, बहुत सारी चीज़ें भी करनी है। तो यार ये 600 करोड़ में ये मूवी मुझे ठीक लगी, मतलब हो सकता है कि मैं गलत, इसको रोस्ट करके भाई सब लोग रोस्ट करते जा रहे, रोस्ट करते जा रहे, क्या मतलब तुम चाहते हो कि यार ज़्यादा इस मूवी को पब्लिक ना देखने जाए, बट एक्चुअल में एक मूवी बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। कुछ कुछ रोस्ट करने वाले ऐसे मूवी के चैनल्स हैं जो बस मतलब कुछ भी बोलते हैं भाई, व्यूज़ के लिए कुछ भी बोल देते हैं। और ये नहीं कह रहा हूँ कि सिर्फ लड़के ही ऐसा करते हैं, लड़कियाँ भी करती है और अदर्स भी करते होंगे भाई। ये roasting का ट्रेंड ऐसा कुछ यूनिवर्सल है, मतलब इसमें कोई जेंडर नहीं है, ना ही कोई धर्म है, ये बस इंसान की सोच है। मैं भी रोस्ट कर सकता हूँ यार, बट शायद ज़्यादा रोस्ट हो जाऊँगा मैं रोस्ट करते करते, बट मुझे रोस्ट करना पसंद नहीं है। मैंने सोचा भी था कि यार भाई किसी को रोस्ट करता हूँ और फिर फटे सक्सेस मिलेगा या फिर बहुत ज़्यादा व्यूज़ आएंगे, लेकिन फिर मैंने सोचा कि यार ये प्रेस का जो कल्चर है, मतलब किसी को अच्छा बोलना, किसी के बारे में बढ़ाई करना, किसी की बढ़ाई करना, ये मुझे अच्छा लगा। लेकिन बाद में मैंने सोचा कि यार किसको, अगर मैं किसी के बारे में कुछ अच्छा बोल रहा हूँ तो किसको सुनना नहीं है, अगर मैं किसी को गाली दे रहा हूँ या रोस्ट कर रहा हूँ तो ही तुमको सुनना है, तुमको यानी कि मुझको, क्योंकि मुझको खुद को roasting के वीडियोस कभी कभी पसंद आते हैं। लाइक Carryminati के वीडियोस मुझे अच्छे लगते हैं क्योंकि वो है भाई छावा है, बाकी सब लोग सिर्फ उसको कॉपी करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। मतलब हाँ, और बहुत सारे लोग हैं जैसे कि एआई भी रोस्ट हुआ था, वो सब पसंद है मुझे। रोस्ट लेने भी आना चाहिए भाई और रोस्ट देने भी आना चाहिए ज़रूरत पड़ने पे। क्या होगा अगर तुम roasting का चैनल बनाओगे या roasting का कंटेंट ज़्यादा देखोगे तो? देखो भाई, अगर एक ब्रेड को ज़्यादा टाइम टोस्टर के अंदर रख दिया या तो एक चपाती को ज़्यादा टाइम तवे पे रख दिया तो वो काली हो जाती है और उसको कोई खा नहीं सकता फिर। तो वैसे ही तुम्हारा दिमाग भी हो जाएगा। अगर तुम्हारा दिमाग हर दिन सुबह शाम रात दिन दोपहर roasting के कंटेंट को देखना चाहता है या फिर तुम्हारा कंटेंट ही रोस्ट है किसी को करना, तो फिर भाई समझो तुम भी बर्न आउट हो जाओगे, तुम्हारा भी जल जाएगा सब कुछ। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जलना चाहिए तुम्हारा, ये होना चाहिए तुम्हारे साथ, वो होना चाहिए, बट चल जाएगा इन जनरल। अगर पूरा दिन तुम बुराई सुन रहे हो या बुराई कर रहे हो, भले क्रिएटिविटी के नाम पे, बट उसका असर दिमाग पे पड़ने वाला है। ये भी हो सकता है कि यार मैं गलत हूँ, मतलब ऐसा हो सकता है कि रोस्ट करने से कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता और कुछ ज़्यादा पब्लिक को असर नहीं होता दिमाग पे उतना। तो मैं तो चाहता हूँ कि ऐसा हो, बहुत बढ़िया है, बट एक्चुअली रोस्ट करने की वजह से सोसाइटी में या आसपास बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी भी हो जाती है। क्योंकि देखो ये रोस्ट करना, किसी को डिस करना, ठीक है यार, ये सब कल्चर में हो सकता है, लेकिन ये हमारे कल्चर में, चलो ठीक है ग्लोबलाइजेशन है तो फिर सब कल्चर एक ही है, लेकिन अगर सब कल्चर एक है तो वैसा बिहेव भी तो करो। देखो यार, तुम अगर आज रोस्ट कर रहे हो और पब्लिक को तुम्हारा roasting करना ज़्यादा पसंद है और तुम सडनली तो ऐसे रोस्ट करना छोड़ नहीं सकते ना, क्योंकि यार तुम्हारा ये ब्रेड और बटर है ना। तो धीरे धीरे ट्रांसफॉर्मेशन करो या धीरे धीरे ट्रांजिशन करो, मतलब उसमें से कि भाई एज्यूम करता है कि तुम महीने में पाँच वीडियो डालते हो जिसमें सिर्फ तुम रोस्ट ही करते हो किसी ना किसी को। तो अगर तुम सिर्फ किसी ना किसी को रोस्ट करते हो तो पाँच में से चार बार रोस्ट करो, एक बार मत करो, एक बार किसी को प्रेस करने की कोशिश करो, देखो ऑडियंस तुम्हारी कैसे रिएक्ट करती है उन सारी चीज़ों पे। अगर धीरे धीरे ऑडियंस को वो अच्छा लग रहा है तो भाई roasting कम करते जाओ, क्योंकि यार वो सही है सबके लिए। मतलब क्या मतलब है मैं किसी और को ऐसी रैंडम में रोस्ट कर दूँ। कुछ कुछ रोस्टर्स तो ठीक है गाली विली नहीं देते, कुछ कुछ रोस्टर्स तो गाली विली दे के रोस्ट करते हैं। मतलब गाली अच्छी लगती है सबको, गाली अच्छी लगती है, पर ऐसे दोस्तों में गाली अच्छी लगती है। अगर रैंडम किसी भी रास्ते में आते जाते बंदे को मैं अगर गाली दूंगा तो वो भी मुझे गाली देने वाला है, ताली थोड़ी देने वाला। देखो यार ये roasting की वजह से मुझे ऐसा लगता है, मैं पूरा गलत भी हो सकता हूँ, बट मुझे ऐसा लगता है कि अपने रिलेशनशिप्स में भी बहुत अफेक्ट होता है। हम अपने घर वालों को भी या फिर अपने दोस्तों को भी रोस्ट करने लग जाते हैं, क्योंकि यार अपना दिमाग ही वैसे सोचने लग गया कि भाई मैं सामने वाले को रोस्ट कैसे करूँ तो थोड़ा मज़ा आएगा। बट अगर तुम किसी सामने वाले को नीचा दिखा के ऊपर जाना चाहते हो तो तुम एक्चुअली ऊपर जाके भी नीचे ही हो, क्योंकि ऊपर भी नीचे होता है और नीचे भी ऊपर होता है। इसका कोई मतलब मतलब तो नहीं है, बट समझ जाओ भाई बात को। और मैं समझ सकता हूँ कि अभी कलयुग चल रहा है, कलयुग में अच्छी चीज़ों की ज़्यादा वैल्यू है नहीं, बुरी चीज़ों की ज़्यादा वैल्यू है और बुरी चीज़ें फट से ऊपर चली जाएंगी। मतलब लाइक उनका ट्रेजेक्टरी ऐसा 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 ऊपर, ग्राफ पूरा ऊपर। तो यार कलयुग के हिसाब से चलो, लेकिन कलयुग में भी कुछ अच्छे इंसान हैं, उन अच्छे इंसानों की तरह बनने की कोशिश मैं कर रहा हूँ। लेकिन यार मुझे ऐसा लगता है कि एक देखो यार मैं पाँच छः सात आठ नौ दस साल से शायद से यूट्यूब या जो भी है कुछ तो कुछ ना कुछ तो फिल्म मेकिंग के रिलेटेड कर रहा हूँ। आज तक मैंने सब अच्छे कंटेंट डाले, ना किसी को डिस किया ना किसी को कुछ किया, लेकिन भाई मेरे को कुछ मिल ही नहीं रहा है। मेरे को लगता है कि भाई मेरे को भी रोस्ट करना पड़ेगा। बट ऐसा बहुत बहुत थॉट्स आए मेरे को कि यार मैं इसको रोस्ट करता हूँ, इसको रोस्ट करता हूँ, यार ये हो जाएगा वो हो जाएगा। लेकिन यार मैं अंदर से अपने आप को वो मतलब जैसे मैं अभी इस कुर्सी पे बैठा हूँ वैसे उस कुर्सी पे बैठ ही नहीं पाता हूँ यार। एक सेकंड होल्ड करूँ। हेलो हेलो ओके। तो गाइज़ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सा कॉल है, मैं आपको फिर मिलता हूँ। तो मेरा कॉल हो गया है ख़त्म, वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सा कॉल था, लेकिन अभी हम ये इंपॉर्टेंट वीडियो में ही अभी भी हैं। तो मैं ये कह रहा था कि यार ये मेरे से roasting वोस्टिंग नहीं होती है, पता नहीं लोग roasting वोस्टिंग कैसे कर लेते हैं यार, ये इसका क्या रीज़न है यार रोस्ट करते रहना या फिर रोस्ट कैसे हो जाता है यार उनसे, मुझे से तो नहीं होता। मैं एग्री करता हूँ कि roasting एक आर्ट है और ये कला है, मतलब किसी को बुरा बोलना और उसको ज़्यादा बुरा भी ना लगे वो भी एक कला ही है। पर तुम कुछ और भी तो ट्राई कर सकते हो ना यार। वैसे ही जैसे roasting करना एक आर्ट है, वैसे ही प्रेज करना यानी किसी के बारे में अच्छा बोलना, किसी को कॉम्प्लीमेंट देना, ये भी एक उससे भी बड़ा आर्ट है। क्योंकि यार ये हेट से दुनिया चलने नहीं वाली है और हेट से दुनिया में और हेट फैल जाएगा, और प्यार दोगे तो प्यार मिलेगा। हेट देके भी प्यार मिल रहा है कुछ क्रिएटर्स को, बट क्या मतलब यार प्यार देके भी तो प्यार ही मिलने वाला है। तुम किसी को प्यार दोगे तो तुमको कोई हेट नहीं करने वाला है, ठीक है। ऐसा नहीं होने वाला कि तुम्हारी ऑडियंस सारी रोस्ट की है और तुम सडनली किसी को अच्छा प्रेस करने लग जाओ और तुम्हारी ऑडियंस ही तुमको रोस्ट करने लग जाए। ऐसा हो सकता है, लेकिन अपनी ऑडियंस को समझाओ, धीरे धीरे बात करो यार, अच्छे वीडियोस देखो, कंस्ट्रक्टिव वीडियोस देखो जिससे तुमको भी अच्छा लगे और तुम कुछ अलग ट्राई करने का कोशिश तो करो यार। एटलीस्ट नहीं हुआ तो फिर बात अलग है, बट ट्राई तो करके देखो। तो मैं एज अ व्यूअर मुझे क्या करना है, मैं मुझे ऐसा ये करना है या फिर तुम्हें ऐसा करना है कि भाई किसी का भी जब roasting का वीडियो आए तो या तो पहली बात उसको खोलो ही मत, या तो फिर उसको खोल रहे हो तो उसको डिसलाइक करो और उसको कमेंट में बताओ कि यार किसी को रोस्ट मत कर, या फिर यार बहुत ज़्यादा roasting हो गया अभी किसी के बारे में अच्छा बोल के दिखा। बुरा बोलना काफ़ी आसान होता है, अच्छा बोलना उतना ही या फिर उससे ज़्यादा मुश्किल होता है। तो उसको कमेंट्स में बताओ कि यार हैश टैग नो रोस्ट या फिर हैश टैग स्टॉप roasting, और एक और हैश टैग यूज़ कर सकते हो तुम हैश टैग प्रेज या फिर स्टार्ट प्रेजिंग। तो तो ऐसा कुछ अलग अच्छा सा हैशटैग तुम बनाओ यार, या फिर मैं सोचता हूँ अगर कुछ फ्यूचर में मुझे ऐसा मिला, ये वीडियो पे अच्छा रिस्पॉन्स मिला तो उसके बारे में भी बताऊंगा आपको यार ये वीडियो पे कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा शायद या तो मेरी शक्ल गंदी है, या तो मेरी बातें गंदी है, या तो मेरा एडिटिंग गंदा है, या तो मेरा कंटेंट गंदा है, या तो सब कुछ ही गंदा है। भाई मैं कमेंट में कुछ तो बताओ भाई कि तुम लोग मेरे वीडियोस देख क्यों नहीं रहे हो? या फ्यूचर में देखने वाले हो तो यार फ्यूचर का तो किसने देखा है? पता है मुझे कि फ्यूचर में एक अच्छा इन्फ्लुएंसर या फिर एक अच्छा कंटेंट क्रिएटर हूँ मैं बट प्रेजेंट में करने के लिए क्या करूँ यार वो बताओ, क्योंकि यार मैं हर दिन उठता हूँ, हर दिन सोचता हूँ, हर दिन हारता हूँ, हर दिन एक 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 स्टेप ले रहा हूँ। और मेरे हिसाब से कंटेंट क्रिएटर जिसके बहुत सारे मिलियंस में फॉलोअर थे, उसके पास एक पावर है कि यार वो अपनी पावर को यूज़ करके सिर्फ़ धंधा नहीं सेट कर सकता, वो पूरी कंट्री को सेट कर सकता है या जितने भी लोग उनको फॉलो कर रहे हैं उनको सेट कर सकता है, वो उनको अच्छे रास्ते बता सकता है, वो उनको सही दिशा दिखा सकता है, क्योंकि इतने सारे लोग अगर फॉलो कर रहे हैं, अगर मुझे पर्सनली अगर 20, 30, 40, 50, 100, 200, 500 मिलियन लोग फॉलो कर रहे हैं तो मैं मेक श्योर करूंगा कि मैं सिर्फ ग्रो नहीं हो रहा हूँ, मेरी ऑडियंस भी ग्रो हो रही है। भाई कब तक उनके वॉच टाइम और उनका अटेंशन मांगूंगा मैं यार? मेरे को चाहिए कि सब लोग ग्रो हो। तो यार ये इन्फ्लुएंसर्स को भी अपनी ऑडियंस को ग्रो करना चाहिए यार, ये खुद ही ग्रो होते जा रहे हैं, अपनी ऑडियंस भी मजाक मस्ती कब तक चलेगी भाई, पैसा भी तो कमाना है ना। मैं मानता हूँ इन्फ्लुएंसर्स पैसा कमा रहे हैं, सब कर रहे हैं, लेकिन भाई अपनी ऑडियंस को भी तो सिखाओ कैसा करना है। कुछ कुछ क्रिएटर्स ऐसे हैं जो मतलब पैसे बनाने के बारे में सिखाते हैं, लेकिन हर वो इंसान कर सकता है। अभी मुझे तो ये फेयर नहीं लगता कि मैं किसी बेटिंग ऐप या फिर एक ऐसी ऐप जिसमें मेरे को पता है कि मेरी ऑडियंस के पैसे जाने वाले उसको प्रमोट करूं, तो यार ये मुझे बहुत गलत लगता है। और मतलब इसको रोकने के लिए क्या करना चाहिए मैं सोचते रहता हूँ, लेकिन अभी फिलहाल सिर्फ सोचते ही रहता हूँ, अभी करने का टाइम आ गया मेरे को लग रहा है। और ये जो roasting वेस्टिंग कर रहे हैं मेरे हिसाब से देखो, roasting में ये भी होता है कि जो सामने वाला क्रिएटर, जिसको बड़ा क्रिएटर या बड़ा इन्फ्लुएंसर रोस्ट कर रहा है, उसके चैनल पे थोड़े वीडियोस आ जाते हैं, मतलब व्यूज़ आ जाते हैं और लोग उसको पहचानने लगते हैं। बट यार वहाँ पे भी जाके वो हेट फैलाते हैं। अगर तुम हेट फैला रहे हो, तुम्हारी ऑडियंस भी वहाँ पे जाके हेट ही फैलाने वाली है यार। मंडे या फिर जो भी तुम लोग को डे अच्छा लगता है उसमें तुम किसी क्रिएटर को प्रेज कर सकते हो और बता सकते हो कि यार उसका कितना अच्छा चल रहा है, मतलब उसका कैसा उसकी जर्नी थी, कैसे वो अच्छा कर रहा है। सिर्फ बुराई मत करो, अच्छाई भी करो, अच्छाई भी करो। ऐसा अगर तुम किसी क्रिएटर को अगर थोड़ा सा अच्छा बताते हो तो उससे उसको भी मोटिवेशन मिलेगा और आगे बढ़ने के लिए, और ऑडियंस भी वहाँ तक पहुँच जाएगी। तो इन जनरल सबका ही फ़ायदा है यार इसमें। हाँ मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि तुम्हारी ऑडियंस थोड़ी वहाँ चली जाएगी, बट क्या फ़र्क पड़ता है, कितना केक खाओगे, सब में बांटो थोड़ा थोड़ा। पर यार रोस्ट भी ज़रूरी है, क्योंकि कुछ कुछ लोग एक्चुअली में रोस्ट के लायक होते हैं। शायद मैं भी वैसा ही हूँ, लाइक तुम लोग मुझे रोस्ट कर सकते हो, लेकिन मुझे रोस्ट करोगे मुझे थोड़ा बुरा लगेगा, मैं थोड़ा सैड हो जाऊंगा। क्या मतलब है, रोस्ट मत करो यार, रोस्ट ज़रूरी है लेकिन इतना भी ज़रूरी नहीं है, ठीक है। और रोस्ट करो, थोड़ा सा रोस्ट करो, फिर बाद में बटर लगाओ, सिर्फ रोस्ट ही करते जा रहे हैं। ये Bada Crazy थॉट है कि क्या roasting की वजह से अपने सोसाइटी में कुछ इम्पैक्ट पड़ रहा है। एक्चुअली पड़ रहा है भाई। roasting बंद कर दो, ठीक है, नहीं तो ये वीडियो तुम ऑलरेडी बंद कर चुके हो शायद से। अभी देखो तुमको क्या करना है, किसको सपोर्ट करना है, जो करना है करो। जनता है भाई, जनता है, जिस जनता जिसके पास है भाई। मैं कुछ समझ नहीं पा रहा हूँ, वीडियो ख़त्म करते यार। मैं भी ये रोस्ट रोस्ट करते करते साला नेगेटिव हो गया हूँ।